Hello friends, welcome back to my channel. आज की वीडियो में हम स्लीव्स का एक इजी और बड़ा ही ब्यूटीफुल सा डिज़ाइन बनाएंगे। ये देखिए, इसके लिए मैंने पहले से ही स्लीव्स की cutting कर ली है। sleeves की लेंथ मैंने रखी है 11 इंच। इससे हम sleeves की लेंथ को 2 इंच तक बढ़ा भी सकते हैं। तो इसके लिए मैंने ये देखिए अपने बॉटम के फैब्रिक में से कट किया है। ये दो पट्टियाँ, पट्टियों की विड्थ मैंने रखी है और लंबाई आप अपनी मोहरी के यानी कि आगे की गोलाई के, बाजू की गोलाई के बराबर रख सकते हैं।
3 इंच
तो इसके ऊपर मैंने ये कटवर्क का पैटर्न ड्रॉ कर लिया है और पैटर्न ड्रॉ मैंने इस बुकरम की हेल्प से किया है। ये देखिए इस तरह से रखकर, और बुकरम की ये जो मैंने इस तरह से रखी है 2 इंच और इस तरह से चौड़ाई मैंने इसकी रखी है पौने दो इंच और इसको इस पैटर्न में कट करके हमने इसके ऊपर डिज़ाइनिंग के लिए यूज़ किया है। तो देखिए इस तरह से हम अब दोनों पट्टियों को ऊपर नीचे रखेंगे और ये जो हमने पैटर्न ड्रॉ किया है इसी के ऊपर से ही सिलाई लगा लेंगे। ये देखिए फ्रेंड्स, मैंने सिलाई लगा ली है। अब हम अपने एक्स्ट्रा फैब्रिक को यहाँ से कट करेंगे। ये देखिए सिलाई मैंने बिल्कुल नीचे तक नहीं लगाई है, सिर्फ ऊपर की जो गोलाई है वहाँ तक ही सिलाई लगी हुई है। ये देखिए इस तरह से एक्स्ट्रा फैब्रिक को हम यहाँ से कट कर लेंगे और कट करने के बाद हम जो कॉर्नर्स हैं यहाँ पर अच्छे से नॉचेस लगाएंगे और एक्स्ट्रा फैब्रिक को यहाँ से भी कट कर लेंगे। ये जो सिलाई है हमें काफ़ी सफाई से लगानी है किसी, क्योंकि इसी से हमारा पैटर्न निकल के आएगा। देखिए इस तरह से cutting करते हुए हम इसको पलट लेंगे। ये देखिए ये बड़ी आसानी से पलट जाएगा। इस तरह से अपनी गोलाई को अच्छे से बाहर निकालेंगे हम और ये करने के बाद हम इस पर एक बार आयरन कर लेंगे ताकि हमारी बड़ी फिनिशिंग के साथ बैठ जाए। तो ये देखिए फ्रेंड्स, मैंने इसको आयरन कर लिया है। अब हम अपनी स्लीव्स के साथ इसको ज्वाइन करेंगे। ये मैंने स्लीव्स ली है अपनी और अपनी ये जो मैंने फैब्रिक की पट्टी पे डिज़ाइनिंग की है इसको मैं नीचे की तरफ रखूँगी। ये देखिए इस तरह से, और स्लीव्स को ऊपर रखते हुए सिर्फ एक ही पट्टी को हमें इसके साथ ज्वाइन करना है। ये देखिए इस तरह से नीचे वाली पट्टी को हम पीछे की तरफ निकाल लेंगे और यहाँ पर एक पैर का मार्जिन लेते हुए हम सिलाई लगा लेंगे। ये देखिए फ्रेंड्स, बड़ी आसानी से हमारा ये डिज़ाइन बनकर तैयार हो जाएगा। ये देखिए इस तरह से सिलाई लगाने के बाद हम अपनी नीचे वाली पट्टी को आगे की तरफ लेंगे। ये देखिए इस तरह से, और मार्जिन को अंदर की तरफ डालते हुए यहाँ पर हाफ इंच का फोल्ड लगाते हुए फिनिशिंग के साथ यहाँ पर सिलाई लगा देंगे।
ये देखिए, इस तरह से हम हाफ इंच अपनी पट्टी को अंदर की तरफ मोड़ते हुए इस पर सिलाई लगा देंगे। ये जो पहले हमें सिलाई लगाई है इसी के ऊपर हमें ये सिलाई लगानी है। तो इस तरह से बड़ी आसानी से हमारा ये स्लीव्स का डिज़ाइन बनकर तैयार हो जाएगा।
फ्रेंड्स, इसी कुर्ती के दामन के डिज़ाइनिंग की वीडियो भी मैंने आप लोगों के साथ शेयर की है, लिंक आपको एंड स्क्रीन पर मिल जाएगा, तो उसे भी एक बार ज़रूर देखिएगा।
ये देखिए, ये कंप्लीट हो गया है और बनने के बाद ये काफ़ी ब्यूटीफुल लग रहा है। देखिए, मैंने अपने दोनों स्लीव्स का डिज़ाइन इस तरह से बना लिया है। अब सिर्फ हमें इसकी आगे की मोहरी को फोल्ड करना है और अपनी कुर्ती के साथ इसको ज्वाइन कर लेना है। तो फ्रेंड्स, आपको मेरी वीडियो ये डिज़ाइनिंग कैसी लगी प्लीज़ कमेंट करके ज़रूर बताना। देखिए, मैंने इसके गले का डिज़ाइन, इस कुर्ती के गले का डिज़ाइन भी कुछ इसी तरह का बनाया है। आप चाहें तो यहाँ पर इसकी गोलाई में एक लेस लगा सकते हैं और वही लेस आप बाजू के यहाँ पर भी लगा सकते हैं, लेकिन मैं इसको समर्स के लिए सिंपल ही रखूँगी। तो फ्रेंड्स, आपको मेरी ये डिज़ाइनिंग कैसी लगी प्लीज़ कमेंट करके ज़रूर बताना और इसी तरह की और डिज़ाइनिंग के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Bye bye.